तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो आर्मी हेडक्वार्टर की ओर से भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये भी आउट हो चुका है। साथ में आप देख सकते हैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है 10th पास। आपके पास कम से कम 10वीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो। और इसका जो Application Form है वो आपको कुछ इस तरह से फिल करना है। सबसे पहले तो आपने लिखना है कि पोस्टर्स अप्लाइड फॉर, यानी कि आप कौन सी पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद कैंडिडेट्स नेम, आपने अपना यहाँ पे नाम लिखना है कैपिटल लेटर में। उसके बाद आपने फादर्स नेम लिखना है कैपिटल लेटर में। उसके बाद आपने यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना फोटोग्राफ पेस्ट करना है। तो इस तरह से आपको कुछ Application Form को फिल करना होगा। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो आर्मी हेडक्वार्टर की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में। तो इसमें जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी तिरसठ हज़ार और इसके साथ साथ जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए वो मांगी गई है 10वीं पास, यानी कि आपके पास कम से कम 10th पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। जे ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी अठारह हज़ार से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपको मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो जो मिनिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है अठारह साल और जो मैक्सिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है पच्चीस साल, यानी कि आपकी जो एज है वो पच्चीस साल जब पच्चीस साल से कम होनी चाहिए। लेकिन अगर आप एस सी एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए कुछ रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए थ्री ईयर्स की रिलैक्सेशन दी गई है and S C S T candidates के लिए फाइव ईयर्स की रिलैक्सेशन आपको एज लिमिट में देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो अगर आप इंडियन आर्मी एमटीएस की पोस्ट्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम मैट्रिकुलेशन पास यानी कि दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही अगर आप इंडियन आर्मी एलडीसी यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास हाई सेकेंडरी पास यानी कि 12th पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि इस जॉब में जो सिलेक्शन होगा वो कैसे होगा, किस बेसिस पे होगा। तो सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा और अगर आप इन सभी टेस्ट में क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद आपका डिटेल्ड में मेडिकल एग्जाम किया जाएगा और लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस जॉब में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा।
और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो जो इंडियन आर्मी हेडक्वार्टर की ओर से भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो इसमें जो आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स देखने के लिए मिलेंगी वो मिलेंगी टोटल चार पोस्ट्स। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अब इसमें आपको कौन कौन सी पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी। तो इसमें आपको इंडियन आर्मी एमटीएस की पोस्ट्स यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी जो दो वैकेंसी है। इसके बाद आपको इंडियन आर्मी एलडीसी यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट्स की देखने के लिए मिलेगी जिसमें आपको टोटल टू वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। अगर हम इस भर्ती से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करेंगे कि इसके Application Form लगना कब से स्टार्ट होंगे, तो इसके जो Application Form है वो ऑलरेडी स्टार्टेड यानी कि पहले से ही लगना स्टार्ट हो चुके हैं। और जो लास्ट डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 2021। और जो अप्लाई मोड होगा वो ऑफलाइन होगा, आपको ऑफलाइन अपना एप्लीकेशन सबमिट करवाना होगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं जॉब में, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो आप सबसे पहले तो आपके पास date of birth proof certificate होना चाहिए। इसके बाद आपके पास एजुकेशन सर्टिफिकेट में कम से कम दसवीं या बारहवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ। आपके पास अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। इसके बाद अगर हम बात करें तो अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके साथ साथ पा-, चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए आपके पास लाइट कलर बैकग्राउंड में अपने। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं Application Form की फीस के बारे में। तो अगर आप किसी भी कैटेगरी यानी कि जनरल, O, OBC, EWS, SC, ST या फीमेल कैंडिडेट्स हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी Application Form को फिल करने के लिए। और अगर आप इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके यहाँ पे अपना Application Form भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी आप जहां पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। और दोस्तों, जो bsf की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी बहत्तर हज़ार। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है दसवीं पास। जे ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।